ED ने ऐसा सबूत दिखाया कि हाईकोर्ट ने केजरीवाल की गिरफ्तारी पर रोक लगाने से मना कर दिया। शराब घोटाले से जुड़े मामले में ED की गिरफ्तारी के डर से अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली हाईकोर्ट में याचिका डाली थी। उनकी इस याचिका पर गुरुवार को सुनवाई हुई। इस दौरान अरविंद केजरीवाल के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने हाईकोर्ट में कहा कि लोकसभा चुनाव के बाद उन्हें गिरफ़्तार कर लीजिए, कम से कम उन्हें चुनाव लड़ने दीजिए। सुनवाई के दौरान सिंघवी ने कोर्ट से कहा कि अगर आपको इतनी खुशी मिलती है तो उन्हें जून में गिरफ़्तार कर लीजिए, अगर आप इतने में खुश हैं तो चुनाव के बाद गिरफ़्तार कर लीजिए। सिंघवी ने मौखिक रूप से कहा कि कम से कम चुनाव तक तो दंडात्मक कार्रवाई से सुरक्षा दी जानी चाहिए। सिंघवी ने दलील दी कि केजरीवाल को कभी बताया ही नहीं गया कि वो गवाह हैं या आरोपी। उन्होंने कहा कि जब चुनाव होते हैं, तब तब समन भेजे जाते हैं। इस पर कोर्ट में ED ने कहा कि हमारे पास समन भेजने का अधिकार है। उनको हमारे समन पर आकर जाँच में सहयोग करते हुए हमारे सवालों के जवाब देने चाहिए। इन्हें पहली बार तो बुलाया नहीं गया। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा कि आपने अभी तक गिरफ़्तार क्यों नहीं किया? इस पर ED ने कहा कि हमने कब कहा कि हम गिरफ़्तार करेंगे? हमने पूछताछ के लिए बुलाया है। ED ने कहा कि अरविंद केजरीवाल लोकसभा चुनाव नहीं लड़ रहे हैं, फिर भी वह समन पर नहीं आ रहे हैं। दिल्ली हाईकोर्ट ने इस पर कहा कि लेकिन वो पार्टी के अध्यक्ष हैं। ED ने कहा कि इसका मतलब यह तो नहीं कि वो समन का पालन नहीं करेंगे। वहीं ED ने केजरीवाल से संबंधित कई दस्तावेज़ और सबूत हाईकोर्ट में जज को सौंपा। यह दस्तावेज़ शराब घोटाले से जुड़े हैं। ED ने कहा कि यह फ़ाइल सिर्फ़ कोर्ट देखेगी, याचिकाकर्ता को नहीं दिखाया जाएगा। ED की ओर से पेश हुए एएसजी राजू ने कहा कि केजरीवाल की अर्जी पर सुनवाई नहीं की जानी चाहिए। जो राहत कल तक नहीं मिली, वह राहत यह आवेदन दाखिल करने से नहीं मिल सकती। जज ने कहा कि कल के मामले में तारीख दिए जाने के बाद ही यह अर्जी दाखिल की गई है। एएसजी ने कहा कि यह सुनवाई योग्य नहीं है। जब कोई मामला सुनवाई योग्य नहीं हो तो उस पर किसी भी आवेदन पर सुनवाई नहीं की जा सकती। जब मुख्य याचिका की सुनवाई योग्य नहीं है तो इस याचिका में दायर किसी भी आवेदन पर सुनवाई कैसे हो सकती है? केजरीवाल की तरफ़ से पेश हुए कांग्रेसी वकील अभिषेक मनु सिंघवी और विक्रम चौधरी कोर्ट में पेश हुए। इस मामले पर 22 अप्रैल को अगली सुनवाई होगी। सुनवाई के दौरान सिंघवी ने कहा, केजरीवाल भाग नहीं रहे हैं, वे सामने आएँगे, बशर्ते सुरक्षा दी जाए। भले ही ED न बताए कि उन्हें आरोपी संदिग्ध या गवाह के रूप में बुला रही है। इस पर हाईकोर्ट ने कहा, केजरीवाल समन पर पेश होंगे, तभी तो पता चलेगा कि आरोपी के तौर पर बुलाया जा रहा है या फिर गवाह के तौर पर। अदालत ने कहा, आपको पेश होने से कौन रोक रहा है? हमने कई मामले देखे हैं, वे पहले या दूसरे दिन गिरफ़्तार नहीं करते। जब आधार होते हैं तो वे कारण दर्ज करते हैं और उसके बाद गिरफ़्तार करते हैं। इस पर सिंघवी ने ED को लेकर कहा, वे घर जाते हैं और गिरफ़्तार कर लेते हैं। संजय सिंह की गिरफ्तारी ऐसे ही हुई। मनीष सिसोदिया को फ़ोन पर बुलाया गया, वे गए और उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया।